Hey everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए बिल्कुल Halwai style jalebi की रेसिपी लेके आई हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, ये इंस्टेंट वाली नहीं, लेकिन हमारी ट्रेडिशनल स्टाइल jalebi है जिसका टेस्ट कुछ अलग ही होता है। सिर्फ कुछ ही टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करके आप भी इस तरह की jalebi बना सकते हो। आपको Instant jalebi का वीडियो चाहिए तो आप इस चैनल पे चेक कर सकते हो। तो आइए देखते हैं Halwai style jalebi kaise banate hain. तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी Maida लिया है। आप कोई भी कटोरी फिक्स कर लो और उसी से नाप ले सकते हो। अब इसमें एक कटोरी और एक आधी कटोरी पानी ऐड करते जाएंगे। पानी हम बैचेस में ऐड करेंगे और इस तरह से हाथों से ही इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। हमें एक स्मूथ सा बैटर बनाना है और ध्यान रहे कि इसमें कोई भी लम्ब्स ना रह जाए। हम इसमें और कुछ नहीं डालेंगे, सिर्फ Maida और पानी से ही बैटर बनाएंगे, ना दही, ना इनो, ना बेकिंग पाउडर, कुछ भी नहीं। तो यहाँ पर टोटल मुझे डेढ़ कटोरी जितना पानी लगता है और एक स्मूथ सा बैटर रेडी हो जाता है। इसे हाथों से इस तरह से थोड़ी देर फेंटेंगे। बैटर की कंसिस्टेंसी इस टाइप की रहेगी, ये देखिए। तो फ्रेंड्स, दो कटोरी मैदे में डेढ़ कटोरी पानी लगा। अब इसकी सरफेस पे थोड़ा सा पानी स्प्रेड कर देंगे। अब आता है इसका मेन पार्ट। इस बैटर को फर्मेंटेशन करने के लिए 12 से 15 घंटों तक ढक के वार्म प्लेस पर रखना होगा। 15 घंटों के बाद बैटर पे ऐसे बबल्स आ जाएंगे तो ये परफेक्ट है, मतलब कि हमारा बैटर फर्मेंटेड है। यहाँ पर बैटर थोड़ा गाढ़ा है तो थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके हम इसे 5 मिनट के लिए हाथों से फेंटेंगे। इसी स्टेज पे बैटर अगर पतला हो तो आप पानी की जगह Maida, थोड़ा-थोड़ा Maida ऐड करके बैटर को फेंट सकते हो। इस स्टेज पे पानी या Maida कुछ भी ऐड करो, लेकिन हमें ध्यान यही रखना है कि बैटर की कंसिस्टेंसी प्रॉपर होनी चाहिए। इस तरह से, ये देखिए, बिल्कुल रिबन कंसिस्टेंसी। अब बैटर को केचप बोतल या पाइपिंग बैग में भर के साइड में रख देंगे और Chashni बनाएंगे। तो जितना Maida लिया है उतनी ही Sugar और उससे आधा पानी लेके लो फ्लेम पे इसे चलाएंगे तब तक कि जब तक Sugar डिसोल्व ना हो जाए। अब इसमें 3-4 Elaichi को रफली क्रश करके ऐड कर देंगे। थोड़ा सा Kesar और कलर के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ी सी Haldi ऐड कर दी है। आप food कलर का भी यूज़ कर सकते हो। अब Sugar अच्छे से डिसोल्व हो गई है तो गैस की फ्लेम को हाई करेंगे और एक उबाल आने के बाद इसमें आधा नींबू का रस ऐड कर देंगे ताकि Chashni क्रिस्टलाइज ना हो जाए। अच्छे से उबाल आ जाने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और चेक कर लेंगे। Chashni को दो उंगलियों के बीच में लेके ऐसे प्रेस करेंगे तो ये आधा तार बन रहा है। तो ऐसी Chashni चाहिए हमें।
इसे ढक देंगे ताकि ये वार्म रहे। अब मीडियम गरम तेल में इस तरह से बाहर से अंदर तक घुमाते हुए जलेबियाँ को शेप देंगे। जलेबियों को शेप देते ही फूल के इस तरह से ऊपर आ जाती है। अब गैस की फ्लेम को थोड़ी देर हाई करेंगे और जलेबियाँ सेट होने के बाद इसकी साइड्स चेंज कर लेंगे। अब फ्लेम को लो करके अलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ थोड़ा सा ब्राउन हो जाए तो इसे निकाल लेंगे और गरम-गरम ही चाशनी में ऐड कर देंगे। अच्छे से प्रेस करेंगे और एक मिनट के लिए रखेंगे। तब तक हम दूसरा बैच फ्राई कर लेंगे। उसी तरह से बाहर से लेके अंदर तक घुमाना है और लॉक कर देना है इस तरह से। प्रैक्टिस से ये परफेक्ट बनेगी। अब पहले बैच वाली जलेबियाँ अच्छे से चाशनी पी के रेडी हो गई है। इसे चारे से निकाल लेंगे और दूसरा बैच गरम-गरम ही चाशनी में ऐड कर देंगे। यहाँ पर अगर चाशनी का टेम्परेचर डाउन हो गया हो तो थोड़ा सा गरम कर लेना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर दो ही बातों का ध्यान रखना है कि चाशनी का टेम्परेचर मेंटेन रहे और जलेबियाँ गरम-गरम ही इसमें ऐड करें। अगर चाशनी गाढ़ी हो जाए तो थोड़ा सा पानी ऐड करके भी गरम कर सकते हो। लास्ट में चाशनी कम हो जाती है तो जलेबियों को डीप करने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। तो फ्रेंड्स, इस dussehra पर ये jalebi की recipe ज़रूर ट्राई करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।